ओम शांति। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमरीश, स्वागत है आप सभी का Mahatmaji Technical में। आज का इस वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो कहीं ना कहीं हमेशा चाहते हैं कि सर एक जगह के पढ़ते रहता हूँ, घर में बैठ के सेम टेबल, वही बेड, वही ज़मीन पे बैठ के पढ़ना, जिसका जो जगह है, जैसे गांव में है बच्चा अपना चादर बिछा के पढ़ रहा है, अगर मान लीजिए आप टेबल है आपके पास तो टेबल पे पढ़ रहे हैं, सोफे पे बैठ के पढ़ रहे हैं, एक ही कल्चर में आप पढ़ते रहते हैं और आप हो जाते हैं बोर, और फिर आप मैसेज मारते हैं कि सर किस तरीके से मैं इस चीज़ से थोड़ा पाऊँ क्योंकि मैं बोर हो रहा हूँ बहुत ज़्यादा, कुछ ऐसा तरीका बताओ जो एक एनर्जी चार्ज आए। बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करी हैं कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ वैसे ही कुछ टिप्स बताता हूँ जो Outdoor में आप पढ़ सकते हैं। देखिए Outdoor की अगर मैं बात करूँ नॉर्मली तो तीन चार चीज़ें हैं। जैसे मान लीजिए आप अपने टेरेस पे पढ़ सकते हैं, है ना, आप लाइक बालकनी में पढ़ सकते हैं, आपका रूफ टॉप है जहाँ पे एक बड़ा सा स्पेसेस है वहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, या फिर आ, कोई आपके आसपास या थोड़ा दूरी से ही मान लीजिए कोचिंग सेंटर से आते वक्त, क्योंकि जब हम लोग सीपीटी में पढ़ते थे तो उस दौरान हम जहाँ कोचिंग लेते थे उसके आसपास एक पार्क हुआ करता था, तो पार्क में जाके पढ़ना। जैसे भी मैं पार्क में बैठ के तकरीबन इसलिए वीडियोस बना रहा हूँ because ये बहुत अनप्लान्ड वीडियो है, लेकिन जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा, अब तकरीबन मैं यहाँ पे एक घंटे से एक अपनी एक बुक पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते इस दौरान मैंने देखा कि बहुत सारी चीज़ें मुझे डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं आसपास। तो किन बातों का आप ध्यान रखेंगे जब आप आउटडोर्स पढ़ रहे होंगे? तो सबसे पहली चीज़ एक आपको ये ध्यान रखनी है कि जब आप बाहर पढ़ रहे हो तो आपके आसपास सराउंडिंग एरिया में लोग चल रहे होते हैं। जब आप पार्क जैसे जगहों पे पढ़ रहे हो तो इनको इग्नोर करना पड़ेगा आपको, क्योंकि यहाँ पे कुछ एक हैप्पी मोमेंट एक्टिविटी होती है। अचानक कोई चलते चलते गिर गया, आपने देख के उसे स्माइल करने लग गए, एक दो लोग और हंस रहे हैं, फिर उसने आपसे बात करना शुरू कर दिया, फिर कोई सज्जन आते हैं, अच्छा भाई साहब क्या पढ़ रहे हो आप, अच्छा मैथ्स पढ़ रहे हो, कौन सी क्लास में हो, वो पूरी आपकी एक पूरी इंट्रोडक्शन ले लेता है, पूरा इंटरव्यू ले लेता है आपका तकरीबन दस मिनट का, वो खा गया। फिर अचानक आपको भूख लग गई, अचानक कुछ चलते हुआ रहा था, अरे भाई साहब दे दो दस रुपये का, फिर आपने वो खा लिया। तो ये जो लाइक ये जो डिस्ट्रैक्शन है कि कोई बार बार आपसे पूछ रहा है कि आप क्या कर रहे हो, इसमें भी समय बर्बाद होता है। दूसरा कि आप हर पाँच दस मिनट में कुछ लोग मिल गए, उनसे कुछ खाना खाने लग गए, कुछ देखने लग गए, ये चीज़ों इन चीज़ों से बचना है। तो करना क्या है एक्चुअली जब आप Outdoor में आते हैं? सबसे पहले समझते हैं कि Outdoor क्यों पढ़ना चाहिए। जब आप बाहर निकलते हैं, एक एनवायरनमेंट में आते हैं जहाँ पे कुछ यू नो चिड़ियों की चहचहाहट होती है, तो इस दौरान आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश रहता है, आप अच्छी अच्छी बातें सोच सकते हैं, आपके दिमाग में गलत विचार नहीं आएंगे। जैसे आप मंदिर जाते हैं, मैं ये नहीं कहूँगा आजकल की युवा तो भैया उनके तो क्या ही कारनामे हैं, लेकिन जब आप मंदिर पहुँचते हैं आपके दिमाग में एक श्रद्धा भावना होती है। चाहे आप मंदिर बिल्कुल भी जान नहीं जाते हो, बिल्कुल पसंद नहीं करते हो, लेकिन मॉम आपको ज़बरदस्ती खींच के मंदिर ले जाती हैं, तो आप क्या फील करते हो? आप आप फील करते हो एक अच्छा अच्छा फील करते हो, भगवान का ध्यान करते हो, हाथ नहीं भी जोड़ते हो फिर भी मन ही मन मांग लेते हो भगवान पास करवा देना यार, मैं मम्मी से कह के लड्डू चढ़वा दूंगा, ये वो, है ना। क्यों? क्योंकि फील आता है, वो वाइब्स आती हैं। वैसे ही जब आप एक आउटडोर्स में आके पढ़ते हैं तो आपको एक अच्छा लगता है, आपका एनवायरनमेंट चेंज होता है, वो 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 जो एनवायरनमेंट होता है, घर का माहौल, मम्मी उधर से बैठ रही हैं, पापा बैठे हुए हैं, किताब लेके पढ़ना है, वो एनवायरनमेंट चेंज करके आप एक आउटडोर्स में आप पढ़ पाते हो। सो इन चीज़ों का आपको बहुत ध्यान रखना है। अब जब आप बैठते हैं यहाँ पे, जब आप पार्क में आते हैं तो आप कुछ सब्जेक्ट्स ला सकते हैं अपने साथ, खासकर ज़्यादातर किताबें ना हों, जैसे कुछ लर्निंग के कुछ फॉर्मूले हों जो आपको बार बार आपके माइंड में ना आते हों, ऐसे फॉर्मूले आप ला सकते हैं। साथ में कुछ मैथ्स के सॉल्यूशंस हो, कई बच्चे मैथ्स में you know बड़ा अच्छा लगता है पढ़ना उनको, तो आप मैथ्स भी ऐसी जगह पे पढ़ सकते हैं। आप दो तीन बुक तो कैरी कर ही सकते हैं एक टेबल के ऊपर, जहाँ पे आपकी एक बुक हो गई, आपका एक नोटबुक हो गया, उस पर आप पढ़ना शुरू कर रहे हैं। साथ में अगर आप आ, कुछ लाइक मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो उस दौरान बहुत सारी यूट्यूब पे ना म्यूजिक्स आती हैं, रिलैक्सेशन म्यूजिक जो स्पेशली फॉर स्टूडेंट्स हैं, आप यूट्यूब प्ले कर सकते हैं या फिर उसकी वीडियोस को आप कहीं से डाउनलोड करके और उसे आप एक पढ़ने के दौरान स्लो मोशन में आप उस चीज़ों को बहुत सुन सकते हैं और मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लर्निंग्स कर रहे हो, मान लो फॉर्मूले याद कर रहे हैं, कुछ चैप्टर्स पढ़ रहे हैं, तो चैप्टर पढ़ने के दौरान ऐसे म्यूजिक का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इससे समझ कुछ नहीं आएगा। एक गंदी हैबिट क्यों बिल्ड करना कि लर्न करते हुए चीज़ करना, तो शायद आप इस चीज़ों को कोई सॉल्यूशन नहीं निकाल पाएंगे। बट जब मैं यहाँ पे बैठ के पढ़ रहा था तो मुझे एक चीज़ एहसास हुआ कि जब मैं ऑफिस में बैठ के वो बुक्स पढ़ता हूँ और जब यहाँ पढ़ रहा हूँ तो उसकी वाइब्स अलग होती हैं। अगर मैं पॉजिटिविटी की बात करता हूँ तो यहाँ पे फील अलग आता है, वो फील वहाँ ऑफिस के अंदर नहीं आ रहा था। सेम चीज़ ना, आप सोचिए आपको एक मूवी बार बार दिखाई जाए, पहली बार में बहुत आप खुश हो रहे हैं, सेकेंड टाइम में थोड़ा खुश हो रहे हैं, थर्ड टाइम में सिर्फ थोड़ा खुश हो रहे हैं। इसीलिए आपको हमेशा बाहर आके पढ़ना चाहिए। अब बाहर में यह है कि सर अकेले पढ़ूं या ग्रुप के साथ, देखिए ये डिपेंड्स ऑन यू। अगर आपको लगता है कि आपके फ्रेंड सर्कल में अच्छे स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि ज़्यादातर ग्रुप में आ, आ, आपकी दोस्ती यारी उनसे ज़्यादा जमता है जिनको पढ़ने में मन ही नहीं लगता है, उनके साथ आप बाहर निकलना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो वहीं पे अगर आपके स्टूडेंट्स, आपके लाइक जो फ्रेंड है वो बाहर पढ़ने में सही हों, आपके साथ ज़्यादा फालतू की बातें ना कर रहे हो, तब जब आप पढ़ रहे हैं, फालतू की बात करें वो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन पढ़ने के दौरान वो फालतू की बात करते हैं तो वो गलत है। तो इन बिटवीन अगर आप उनसे पार्क में बैठ के मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि कई ऐसे सॉल्व होंगे जो आपको नहीं आएंगे उनको आ रहे होंगे, और कई ऐसे क्वेश्चन सॉल्यूशंस हैं जो आपको आते हैं और उनको नहीं आ रहे होते हैं, तो उनसे आप हेल्प ले सकते हैं और वो आपसे हेल्प ले सकते हैं। एक वन टू वन एनवायरनमेंट रहता है वहाँ पे। ग्रुप स्टडी का मतलब नहीं कि दस बारह लोग बैठ के इकट्ठे पढ़ रहे हैं, नहीं। ग्रुप स्टडी मीन्स कि आप, आपका एक फ्रेंड भी है, ये भी एक ग्रुप स्टडी का पार्ट है, आप उसके साथ पढ़ सकते हैं। नहीं तो आप अकेले भी पार्क में पढ़ सकते हैं, आराम से कॉन्सेंट्रेट होकर दो घंटा दीजिए। मैं सच कहता हूँ, कितना भी मुश्किल चैप्टर हो, कितना भी डिफिकल्ट कोई क्वेश्चन हो, अगर आप ऐसे एनवायरनमेंट्स में आके पढ़ते हैं जो आप देख पा रहे हैं कि मैंने किस तरीके से यहाँ पे अपने एक से डेढ़ घंटा यहाँ पे दिया, काफ़ी कुछ पॉजिटिविटी आती है और समझ आता है कि यस, एक ना वो कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है आपका पढ़ने के दौरान कि यस सर मैं कर पाऊंगा इन सभी चीज़ों को। और दोस्त, जब टूटने लगे हौसले तो एक बात याद रखना कि बिना मेहनत के तख्त तो ताज नहीं होते, और ढूंढ लेंगे अंधेरों में ही मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू किसी रोशनी के मोहताज नहीं होते। तो हमेशा जब आप अपनी आ, इस उम्र में होते हैं, तकरीबन 16 से लेके 20, 22, 23 की उम्र में, ये एक पढ़ने का दौर होता है। इस पढ़ने के दौर में आपको बहुत से लोग ऐसे कुछ भी कोई, कोई कुछ भी कहे ना आपसे, आपके दिमाग में छप जाता है कि मैं करके दिखा दूंगा, मैं इनको दिखा दूंगा कि मैं क्या बनूंगा। इन चीज़ों को अपने ऊपर हावी नहीं करना है। अगर ये चीज़ अगर आप हावी कर लेंगे तो वो आप वो चीज़ अचीव नहीं कर पाएंगे जो आप करना चाहते हैं। मैं आपको सच बताता हूँ, जब मैं अपने कुछ फ्रेंड्स कुछ फ्रेंड्स ऐसे हैं जिनसे मैं जाता हूँ मिलने के लिए, तो मैं देखता हूँ वो ड्रीम इलेवन खेल रहे हैं और मैं पूछता हूँ क्या क्या, कहता नहीं भाई बस अपने को दो सौ रुपये चाहिए, बन जाते हैं अपने। तो मैं कहता हूँ गुड, बहुत बढ़िया। जब मैं कह के निकलता हूँ तो मुझे इस बात का बेहद अफसोस होता है कि उनके अंदर बहुत सारी पोटेंशियल थी, वो बहुत कुछ कर सकते थे। इनफैक्ट स्टडी के दौरान जब मैं टेंथ इलेवंथ में था, मुझसे वो बहुत इंटेलिजेंट थे, लेकिन वो आज कहाँ बिजी हैं, जिनके शायद दो सौ तीन सौ रुपये बनाने में बिजी हैं, कोई कोई ऐप के थ्रू, कोई किसी के थ्रू। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इन छोटी छोटी चीज़ों में अपने आप को मत डाल दीजिए कि आगे जो बहुत बड़े बड़े सपने थे वो आप शायद छोड़ जाएं। छोड़ना इन द सेंस कि आपको शायद पता भी ना हो कि वो मैं कभी अचीव भी कर पाता था। तो कई बार गोल्स अपने बहुत बड़े होते हैं, स्टेप छोटे छोटे लीजिए वहाँ तक पहुँचने की, ना कि वो स्टेप कोई और दूसरे की राह की तरफ आपको ले जाए। I hope as a student आप समझ पाए होंगे कि मैं आपको क्या कह पा रहा हूँ। और बहुत अच्छा लगता है जब आप आउटडोर्स में आके पढ़ें, कुछ मोटिवेशनल बुक्स पढ़ें, इंस्पिरेशंस बुक पढ़ें। हर दिन एक मोटिवेशनल लाइन आप याद कर लीजिए, मैं गारंटी देता हूँ कि दो साल बाद आप बहुत बड़े शायर ही निकलेंगे, क्योंकि शायद कितनी लाइनें आप याद कर लेंगे। कंसिस्टेंसी का मतलब आपको समझना पड़ेगा मेरे दोस्त, जब तक नहीं समझेंगे बड़ा कुछ क्रिएट नहीं कर पाएंगे। बस ये एक छोटा सा मैसेज था, शायद आपको समझ आ गया हो। और ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, उन सभी स्टूडेंट्स फ्रेंड्स तक भेजिए जो वाकई चाहते हैं कि आउटडोर्स में आके पढ़ें और एक अच्छे हेल्दी इन्वायरमेंट में अपनी स्टडी को कंटिन्यू करें और बड़ा लाइक लाइक एनवायरनमेंट चेंज करते करते अपनी स्टडी को आगे लेके जाएं। थैंक यू सो मच. आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।